हेलो दोस्तों हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल विश केयर में। देखिए हमारी नाइन क्लास है। इस क्लास में मैं आपको Msword के अंदर व्यू टैब के बारे में जितने भी बटन दिए गए उन सब के बारे में बताऊंगी। देखिए अगर मैं जो इससे पिछले टैब है, view tab, mailing tab, reference tab, layout tab, designing, insert, home, अगर आप इन सब टैब के बारे में वीडियो देखना चाहते हो तो इसकी प्लेलिस्ट में जाओगे तो आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे, आप उनको देख सकते हो। अब बात कर लेते हैं व्यू टैब के बारे में। देखिए व्यू टैब में सबसे पहले जितने वो बहुत से ऑप्शन दिए गए हैं मैं उन सब के बारे में बात कर लेती हूँ। मैं सबसे पहले यहाँ पे कुछ लेटर टाइप कर लेती हूँ, उसके लिए मैं रन कमांड का यूज कर रही हूँ। यहाँ पे कुछ लेटर टाइप कर लेते हैं हम। ठीक है, मैंने यहाँ पे कुछ लेटर टाइप कर लिया है इस तरीके से। देखिए मैं आपको बता दूं, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्रिंट लेआउट की। जब हम Msword के पेज पे कोई डॉक्यूमेंट या फिर कुछ भी टाइप करते हैं तो हमारा प्रिंट लेआउट सेलेक्ट करके ही हम करते हैं उसको। देखिए अभी हमारा प्रिंट लेआउट पहले से ही सेलेक्टेड था, ठीक है, इसलिए हमने ये लेटर टाइप यहाँ पे कर लिया है। जो हम ये इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है, ये इस्तेमाल कर रहे हैं, इस ये प्रिंट लेआउट व्यू है, ठीक है। और देखिए जब हम ये लेटर टाइप करते हैं तो प्रिंट लेआउट को इसलिए सिलेक्ट करते हैं पहले ताकि हमारा जो प्रिंट है वो प्रॉपर तरीके से आए, ठीक है। आपको इतनी बात समझ में आ गई होगी कि प्रिंट लेआउट का क्या काम है, हम किस तरीके से इसका यूज करते हैं। अब बात कर लेते हैं रीड मोड की। देखिए रीड मोड से क्या होगा कि आप अपने पेज को, Msword के पेज को आप फुल स्क्रीन में देख सकते हो। किस तरीके से, देखिए मैं यहाँ पे इस पे क्लिक करती हूँ रीड मोड पे, तो आपका इस तरीके से फुल स्क्रीन में आ जाएगा। आप इससे भी ज़्यादा इसको फुल स्क्रीन में कर सकते हो, जितना आप कर सकते हो। जितने आपने पेज लिए हैं उनको आप सभी पेज को, यानी हमारे पास अभी यहाँ पे वन पेज है तो आप इसको फुल स्क्रीन में इस तरीके से देख सकते हो। अब यहाँ देखिए यहाँ पे आपको कट का निशान है, आप इससे भी इसको क्लोज कर सकते हो फुल स्क्रीन को, अगर आपको वहीं पे जाना है जहाँ आप थे तो, या फिर आप कीबोर्ड से ई एस सी वाले बटन से, आप कीबोर्ड में ई एस सी बटन है उस पर क्लिक करके भी अपने इसी तरीके से आ सकते हो। अब आपको इसी, इसका भी पता चल गया होगा इस बटन का कि रीड मोड से क्या होता है। देखिए अब बात कर लेते हैं, हमारे पास अगला बटन दिया गया है वेबसाइट वेब लेआउट। इस बटन से हम अपने जो लेटर है, डॉक्यूमेंट है, उसको इंटरनेट पे जैसे आप वेबसाइट देखते हो उस तरीके से वेबसाइट का लेआउट देखते हो तो आप इस तरीके से अपने लेटर को यहाँ से वेबसाइट की तरह कर सकते हो इस तरीके से।
देखिए आप इस तरीके से अपने जो लेटर है उसको वेबसाइट की तरह कर सकते हो। अब इसमें अगला बटन दिया गया आउटलाइन। आउटलाइन से आप अपने डॉक्यूमेंट्स को आउटलाइन व्यू भी कर सकते हो। देख इस तरीके से आपने आउटलाइन को व्यू कर दिया है। अब इसमें ये ऑप्शन दिया गया है शो टेक्स्ट फॉर्मेटिंग। अगर आप इसको अनचेक कर देते हो, शो फर्स्ट लाइन ओनली, अगर आप इसको चेक कर देते हो तो आपकी फर्स्ट लाइन दिखाई देगी ओनली इस तरीके से। अगर आप यहाँ पे कोई हेडिंग भी डाले रखते हो तो हेडिंग भी आपको यहाँ पे दिखाई देगा। देखिए मैं इसको यहाँ से करके दिखा देती हूँ आपको इस तरीके से। देखिए फर्स्ट लाइन ही आ रही है। अगर मैं इसको यहाँ से अनचेक कर देती हूँ तो आपका पूरा फॉर्मेट वो फॉर्मेटिंग आ जाएगी पूरे टेक्स्ट की। ठीक है, इस तरीके से आप आउटलाइन के थ्रू भी अपना जो लेटर है वो देख सकते हो। अभी मैं यहाँ से इसको क्लोज कर देती हूँ, आपको समझ में आ गया होगा। अब हम View टैब पे चलते हैं। देखिए ये दोनों बटन को आपको अच्छे से समझ आएगा, वेब लेआउट और आउटलाइन से हम क्या करते हैं। देखिए अब बात कर लेती हूँ ड्राफ्ट की। देखिए मैं इन सब के बारे में आपको बता रही हूँ, ड्राफ्ट, आउटलाइन, वेब लेआउट, ठीक है। सबसे ज़्यादा इस जो व्यू में सबसे ज़्यादा जो काम में आता है वो प्रिंट लेआउट ही होता है। इनके बारे में फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। ड्राफ्ट की बात करते हैं। ड्राफ्ट में अगर मैं क्लिक करती हूँ तो आपका इस तरीके से जो आपका डॉक्यूमेंट होगा वो आ जाएगा। ड्राफ्ट में देखिए जो हमारा ये बना हुआ है, ब्लैक सी लाइन आ रही है, ये ये हमारा बता रहा है कि हमारा इतना पेज ये ऊपर की साइड है और जो नीचे चला गया है वो सेकंड पेज है। तो इसमें पेज यहाँ तक ही बताता है कि इसमें इतना पेज चलता है। लेकिन आउटलाइन में और वेब लेआउट में देखिए, वेब लेआउट पे क्लिक करती हूँ तो आपका ये पूरा पेज इस तरीके से ही होता चला जाएगा। अगर आउटलाइन पे क्लिक करती हूँ उसमें भी आपको इस तरीके से लाइन दिखाएगा। ठीक है, अभी हम यहाँ से इसको क्लोज कर लेते हैं। आपको समझ में आ गया ड्राफ्ट के बारे में और आउटलाइन, वेब लेआउट और वेब लेआउट। ठीक है, इसमें ज़्यादातर काम प्रिंट लेआउट का ही होता है। आपको इस भाग में जितने भी बटन थे अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब बात ये जो हमारे पास ऑप्शन दिए गए हैं इनके बारे में सबसे पहले बात करते हैं रूलर को। इससे हम यहाँ से शो एंड हाइड कर सकते हैं। देखिए मैं यहाँ पे इसको चेक कर देती हूँ तो आपका यहाँ से ये हाइड हो जाएगा। अगर इसको चेक करते हैं तो ये शो हो जाएगा। अब बात कर लेते हैं सेकंड है इसमें ग्रेड लाइन। ग्रेड लाइन अगर अपने पेज पे लाना चाहते हो तो आप यहाँ से इसको क्लिक करो तो आपके पास यहाँ पे ग्रेड लाइन आ जाएगी इस तरीके से। अगर इसको यहाँ से ग्रेड लाइन हटाना चाहते हो तो इसको अनचेक कर दीजिए तो आपकी ग्रेड लाइन हट जाएगी। अब बात कर लेते हैं नेविगेशन की। तो नेविगेशन पेन में क्या होता है, जब मैं इस पर क्लिक करती हूँ तो आपके पास इस तरीके से आ जाता है। जितने भी पेज आपके होंगे वो आपके यहाँ पे शो हो जाएंगे और आप जिस भी पेज पे जाने होता है बस उस पर क्लिक करोगे तो आप उस पेज पे चले जाओगे। देखिए मैंने सेकंड पेज को क्लिक किया तो मैं सेकंड पे आ गई। अगर मैंने फर्स्ट पेज को क्लिक किया तो फर्स्ट पे आ गई। अब इसको यहाँ से अगर आपको अनचेक करना है तो इस तरीके से आप कर सकती हो। सो वाले भाग में जितने भी ऑप्शन थे मैंने आप उनके बारे में आपको बता दिया है।
देखिए, अब बात कर लेते हैं जूम वाले भाग में जो जितने भी ऑप्शन है उनके बारे में। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जूम की। देखिए, हम यहाँ से जूम पे क्लिक करके जितने भी पेज का साइज़ करना चाहते हैं जूम इन तो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे मैं टू हंड्रेड पे कर देती हूँ तो फिर से आप अगर सेवेंटी फाइव पे करना चाहते हो तो सेवेंटी फाइव पे कर सकते हो इस तरीके से। अगर आपको ये ज़्यादा लगे तो हंड्रेड पे कर सकते हो इस तरीके से। अगर आपका ये ज़्यादा हो गया है तो आपका देखिए समझ में नहीं आ रहा, मैंने टू हंड्रेड पे कर दिया तो आप डायरेक्टली यहाँ पे हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट दे रखा है तो उस पर भी क्लिक करके अपना इस तरीके से पेज कर सकते हो। यहाँ से आप पेज को जूम जितना करना चाहते हो उतना कर सकते हो, कम ज़्यादा, ठीक है। अब बात इसमें अगला ऑप्शन दिया गया है वन पेज। अगर इस पे वन पेज पे क्लिक करते हो तो आपका पहले वन पेज दिखाएगा, फिर लास्ट में सेकंड पेज आएगा, ठीक है। और अगर वहीं पे आप इसको मल्टीपल पेज में कर देते हो तो आपका इस तरीके से पेज आएगा। देखिए वन इधर एंड टू इधर, ठीक है, इस तरीके से आएगा, जैसे बुक की तरह आता है ना, इस तरीके से। अगर आप पेज भी पे कर देते हो, देखिए यहाँ से ये बिल्कुल जूम हो जाएगा पेज इस तरीके से, ठीक है। ये पेज भी पे करके आप इस तरीके से इसको जूम कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको पहले जैसा ही लाना है तो हंड्रेड परसेंट पे इस पर क्लिक करिए तो आपका पहले जैसा ही आ जाएगा। देखिए जूम वाले भाग में आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि हम जूम वाले भाग से क्या क्या कर सकते हैं, किस तरीके से। देखिए अब बात कर लेते हैं न्यू विंडो। न्यू विंडो से क्या होगा, आपके पास जैसे ये विंडो खुली हुई है तो एक न्यू विंडो यहाँ पे खुल के आ जाएगी। आप एक विंडो और यहाँ पे डुप्लीकेट विंडो यहाँ पे आ जाएगी। देखिए मैं इस पर क्लिक करती हूँ तो आपके पास देखिए दो विंडो खुल के आ गई है। देखिए इस तरीके से दो विंडो खुल के यहाँ पे आ गई है। मैं यहाँ पे इसको करके दिखा दूँ। देखिए अभी हमारी दो विंडो यहाँ पे खुली हुई है, ठीक है। उसके बाद मैं अभी अपनी फर्स्ट वाली विंडो पे चले जाते हैं। मैं आपको बता दूं, देखिए जो हमारी सेकंड वाली विंडो है इसमें ये जो हमारा ऑप्शंस दिया गया है स्विच विंडो, आपके पास जब आप यहाँ पे क्लिक करोगे, देखिए हमारी दो विंडो खुली हुई है, डॉक्यूमेंट सिक्स, डॉक्यूमेंट सिक्स टू, ठीक है। इसमें आप जिस भी विंडो पे जाना चाहते हो बस आप इस आसान तरीके से आप उस पर जा सकते हो। देखिए अगर आपको सेकंड वाली पे जाना है तो सेकंड वाली पे भी जा सकते हो, फर्स्ट वाली पे जाना है फर्स्ट वाली पे भी जा सकते हो। अब इसमें जो सेकंड ऑप्शन दिया गया है अरेंज ऑल, अरेंज ऑल पे क्लिक करके आप दोनों विंडो को अरेंज कर सकते हो। यानी ये देखिए हमारी सेकंड विंडो है, यह हमारी फर्स्ट विंडो है, ठीक है। देखिए हमारी ये विंडो अरेंज हो चुकी है। अब मैं आपको बता दूं, अगर आपको इस तरीके से काम करने में दोनों विंडो में दिक्कत हो रही है तो आप क्या करोगे, बस व्यू साइड बाय साइड पे क्लिक करोगे।
तो आपकी देखिए ये साइड बाय साइड हो जाएगी। आप इस तरीके से बड़े आसानी से इस पे वर्क कर सकते हो। देखिए अभी मैं इसको स्क्रॉल कर रही हूँ, ठीक है। जब मैं इसको स्क्रॉल कर रही हूँ तो ये दोनों ही स्क्रॉल हो रहे हैं। अगर मैं इसमें कुछ भी ऐड कर देती हूँ, देखिए मैं यहाँ पे इसमें कुछ भी ऐड करती हूँ तो दोनों दोनों विंडो में ऐड हो रहा है, ठीक है। ये क्यों हो रहा है? देखिए इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए हमारे पास जो ये ऑप्शंस दिया गया है, आ, हमारे पास ये ऑप्शन है तो ये हमारा हो रहा है सेन्यूफोन स्क्रॉल स्क्रॉलिंग। तो ये हम अगर हम इसको अनचेक कर देते हैं तो देखिए एक ही विंडो पे हमारा काम होगा। आप इससे क्या कर सकते हो, देखिए इस पे अब इस पे नहीं होगा, इस विंडो पे काम नहीं होगा। देखिए ये क्यों क्या है कि अगर हम इसको अनचेक कर देते हैं, ठीक है, तो देखिए अभी हम फर्स्ट पेज पे हैं तो हमें इस पे सेकंड पेज पे जाना है और सेकंड पेज पे हमें फर्स्ट पेज पे से कुछ देख के टाइप करना है। तो आप इस तरीके से बड़े आसानी से कर सकते हो। देखिए अब इसमें जो अगला ऑप्शन दिया गया है रीसेट विंडो पोजीशन, अगर इस पे आप क्लिक करते हो तो देखिए अभी मैं इसको मैं इसको देखिए विंडो को यहाँ से छोटा कर लेती हूँ। जैसे मैंने इसको यहाँ से छोटा किया तो आप जो ये अगला ऑप्शन है रीसेट विंडो पोजीशन, आप इस पर क्लिक करोगे तो आपकी फिर से ये रीसेट पोजीशन में आ जाएगी। अब मैं यहाँ से इसको क्लिक कर लेती हूँ और इसको यहाँ पे जूम कर लेती हूँ। देखिए मैं आपको बता दूँ जो विंडो वाला भाग था मैंने उनके बारे में आपको स्टेप बाय स्टेप बता दिया है। देखिए इसमें विंडो में एक ऑप्शन हमारा और दिया गया है स्प्लिट। इसमें हम क्या कर सकते हैं, देखिए जो काम हमने न्यू विंडो जैसे बनाई थी इससे हम वही काम कर सकते हैं। मैं यहाँ पे इसको करके दिखा देती हूँ आपको। जैसे ही मैं इस पे स्प्लिट विंडो पे क्लिक करूँगी तो आपकी इस तरीके से माउस हो जाएगा। ये देखिए दो विंडो हमारी खुल जाएगी, यहाँ पे हमारी दो विंडो यहाँ पे खुल गई है। देखिए इस तरीके से हम न्यू विंडो स्प्लिट से भी कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आपको इसको रिमूव कराना है बस इस पर क्लिक करिए तो आपकी वो रिमूव हो जाएगी। अगर आपने इसमें दूसरी विंडो को किया है आप इसी तरीके से उसको अरेंज भी कर सकते हो, ठीक है। अब हम रिमूव स्प्लिट पे इसको भी आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए मैंने आपको यहाँ तक अच्छे से समझा दिया है। अब बात कर लेते हैं मैक्रोज की। ये मैक्रोज में हम क्या करते हैं मैं बता देती हूँ आपको। सबसे पहले देखिए अगर हमने कोई लेटर टाइप किया है या फिर कोई हमने डॉक्यूमेंट टाइप किया है उसको हमें रिकॉर्ड कराना है, यानी फ्यूचर में हमें वो चाहिए होता है, तो आप क्या करोगी बस मैक्रोज मैक्रोज का उस समय आपका इस्तेमाल करना है। देखिए अभी मैं इसको कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करके डिलीट करा लेती हूँ। मैंने इसको डिलीट कराया।
उसके बाद देखिए हमारे पास मैक्रोज में तीन ऑप्शन दिए गए हैं, व्यू मैक्रोज, रिकॉर्ड मैक्रोज और पोस्ट रिकॉर्डिंग। आपको यहाँ से पोस्ट कर सकते हो रिकॉर्डिंग को, और व्यू पे अगर आपने पहले से ही कोई रिकॉर्ड करा रखा है तो आप यहाँ से उसको देख सकते हो। अभी मैं इसमें रिकॉर्ड मैक्रोज पे क्लिक करती हूँ, आपके पास इस तरीके से एक विंडो खुल के आएगी। आप यहाँ पे मैक्रोज का नाम दे दोगे या आप अगर नाम नहीं देना है तो जो ये पहले से ही आ रखा है आप इसको ही रहने दोगे। फिर आपके पास यहाँ पे दो ऑप्शन दिए गए होंगे, कीबोर्ड, बटन, और आप यहाँ पे कीबोर्ड पे क्लिक करते हो तो आप यहाँ पे न्यू शॉर्टकट की बना सकते हो। देखिए कोई शॉर्टकट की आप यहाँ पे मैं कर लेती हूँ। देखिए आप यहाँ पे यहाँ पे कोई शॉर्टकट की देनी होगी, हम यहाँ पर कोई शॉर्टकट की बना लेते हैं। अभी देखिए हमारे पास मैं यहाँ पे कर देती हूँ शॉर्टकट की अल्ट के साथ एन प्रेस, ठीक है, और यहाँ पे मैं इसको कर देती हूँ क्लोज, ठीक है। अभी देखिए हमारे माउस का पॉइंटर कुछ ऐसा हो गया है, तो आपका यहाँ पे इसका मतलब कि मैक्रोज की जो रिकॉर्डिंग है वो शुरू हो चुकी है। तो आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करते हो, देखिए मैं ये टाइप कर रही हूँ तो आपका अभी रिकॉर्ड हो रहा है मैक्रोज में, ठीक है। अगर आप यहाँ से भी कोई जैसे Insert tab पे जाके आप कोई टेबल भी ले लेते हो, यहाँ पे कोई टेबल भी, ये भी रिकॉर्ड हो गया है आपका। अब मैं यूट्यूब पे जाती हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए अभी आपका ये रिकॉर्ड हो गया है। तो अब मैं यहाँ पे जाऊंगी, आप पे यहाँ पे स्टॉप रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ जाएगा, आप यहाँ पे स्टॉप कर लोगे। उसके बाद देखिए मैं इसको कंट्रोल ए से ऑल सेलेक्ट करती हूँ और डिलीट करा लेती हूँ। डिलीट कराने के बाद आप फिर यहाँ पे जाओगे, व्यू मैक्रोज पे जाओगे तो आपका देखिए मैक्रोज वन करके आ रहा है, बस उसको आप रन करा दोगे तो आपका इस तरीके से देखिए ये रिकॉर्ड हो चुका है। बस इससे आप इस तरीके से रिकॉर्ड करके अपने जो आगे आने वाले और Msword के पेज में या कहीं पर भी रिकॉर्ड करना चाहते हो आप यहाँ से इसको कर सकते हो। देखिए मैंने व्यू टैब में जितने भी बटन दिए गए थे स्टेप बाय स्टेप उनके बारे में सब के बारे में बता दिया है। जो खास खास ज़्यादा ज़रूरी बटन थे उन सब के बारे में मैंने आपको अच्छे से समझाया है। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, कमेंट करना। Thank you.